Hello friends, welcome to the channel Chalo Learn Karte Hai और मेरा नाम है Manisha. और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप video देखने में लाइक करना ही भूल जाते हो।
तो फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखेंगे Indian system में कॉमा लगाना। Indian system में कॉमा कैसे लगाते हैं, आज हम ये सीखेंगे। अब जैसे बच्चों को कैसे सिखाएँ कि कैसे कॉमा लगाया जाए Indian system में, तो इसके लिए तो सबसे पहले हमें place value chart इसका तैयार करना पड़ेगा। जैसे ये इतने सारे डिजिट्स हैं, ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ इसका प्लेस चार्ट कैसे तैयार करें। उसके बाद छोटे-छोटे नंबरों से ही हम बच्चों को सिखाएँगे कॉमा लगाना, क्योंकि इतने बड़े नंबर से वो सीख नहीं पाएँगे सडनली। ओके, तो फिर चलिए देखते हैं। जैसे ये है वंस प्लेस हुआ ये, ओके, ये टेंस प्लेस, ये हंड्रेड हो गया, ये थाउजेंड हो गया, ये थाउजेंड, ये टेन थाउजेंड, ठीक है, टी टी एच मैंने लिखा है टेन थाउजेंड, ये हो गया लाख, ये हो गया टेन लाख, ठीक है, ये हो गया करोड़, ये हो गया टेन करोड़। ओके, ये देखिए इस तरह से हम पहले तो बताएँगे बच्चों को कि यहाँ पर ये, ये जो place value है इसका कैसे हम करेंगे। ये वंस में आएगा, थ्री वंस में आया, टू टेंस में, सेवन हंड्रेड में, थ्री थाउजेंड में, नाइन टेन थाउजेंड में, फिर वन लाख में, यहाँ टू टेन लाख में, सिक्स करोड़ में और फोर टेन करोड़ में, ठीक है। ये चीज़ हम बच्चों को पहले बताएँगे place value chart से, ठीक है। अब हम बच्चों को कैसे बताएँ कि कॉमा कैसे लगाया जाए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो ये हो गया यूनिट पीरियड। ओके, इसे हम क्या कहते हैं, यूनिट पीरियड। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने लिख दिया है, ये क्या हो गया, वंस टेंस हंड्रेड, इन तीनों को मिलाकर के बोलते हैं यूनिट्स पीरियड। ओके, ये हो गया। अब थाउजेंड और टेन थाउजेंड, इन दोनों को मिलाकर के बोलेंगे थाउजेंड पीरियड, ठीक है। अब ये हो गया, ये तो हो गया यूनिट पीरियड, ये हो गया थाउजेंड पीरियड। अब है लाख पीरियड, तो ये वन टू, ये दोनों को मिलाकर लाख और टेन लाख, ये दोनों को मिलाकर बोलेंगे लैक्स पीरियड, और ये करोड़ पीरियड हो जाएगा, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं, इस तरह से हम बच्चों को समझाएँगे units period, thousand period, lakhs period और करोड़ पीरियड। ये हो जाएगा आपको समझाने के लिए बच्चों को। अब जैसे हम नंबर लेते हैं, छोटे से नंबर से शुरुआत करेंगे बच्चों को समझाने के लिए, ठीक है। जैसे मान लिया, ले लिया हमने सिक्स टू टू वन, ठीक है।
ये वंस टेंस हंड्रेड, ओके, तो ये हो गया यूनिट पीरियड। तो यूनिट पीरियड के पहले ही हमें क्या करना है, कॉमा लगाना है। ओके, यूनिट पीरियड्स के पहले कॉमा लगाना है। तो हो गया क्या ये six thousand two hundred and twenty one. क्या हो जाएगा ये six thousand two hundred and twenty one. अब उसी तरह अगर हमने ले लिया two three five four one, तो यहाँ भी अगेन क्या होगा, वंस टेंस हंड्रेड, इसके पहले क्या करना है, हमें कॉमा लगाना है। इसके पहले कहिए चाहे बात कह लीजिए, तो यहाँ पर कॉमा लग गया, ठीक है। अब ये हो गया थाउजेंड और टेन थाउजेंड। तो जब टेन थाउजेंड जब हम बोलते हैं तो हमें दो नंबर को साथ लेकर के चलना होता है, ठीक है। टेन थाउजेंड बोले तो दो नंबर को साथ, यानी कि हम ट्वेंटी थ्री थाउजेंड बोलेंगे, थ्री थाउजेंड नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, twenty three thousand five hundred and forty one, ठीक है, समझ रहे हैं आप, twenty three thousand five hundred and forty one. अब उसी तरह तो यहाँ पर क्या लग गया, वन टेंस हंड्रेड के पहले हमने कॉमा लगा दिया, ठीक है। अब तो ये हो गया, यहाँ पर कॉमा नहीं लगाए क्योंकि थाउजेंड और टेन थाउजेंड दोनों थाउजेंड पीरियड में आते हैं, दोनों एक साथ है, इसलिए यहाँ पर बीच में कॉमा नहीं लगाना है, ठीक है। अब हो गया, समझ में आ रहा है। उसके बाद अगर आ जाए आपका three two three five four one, ठीक है, इसके पहले थ्री लगा दिया मैंने, तो अब क्या हो गया, वन टेन हंड्रेड कॉमा लगा दिया, ये थाउजेंड टेन थाउजेंड एक साथ, फिर ये शुरू हो गया लैक्स पीरियड का, ठीक है, टेन थाउजेंड पीरियड ये रहा, कॉमा लगा, फिर ये हो गया लैख पीरियड, तो यहाँ पर फिर मैंने कॉमा लगा दिया, तो ये क्या हो जाएगा अब three lakhs twenty three thousand five hundred and forty one. समझ रहे हैं आप, इस तरह से हमें कॉमा लगाते जाना है, यूनिट पीरियड्स में नहीं लगाना है, यूनिट पीरियड के बाद लगाना है या बिफोर लगाना है, जो भी कह लीजिए बिफोर लगाना है, तो ये हो जाएगा थाउजेंड पीरियड, ठीक है। अब अगर हम इसी तरह से बढ़ते जाएंगे, बच्चों को इसी तरह से वन बाय वन इस तरह से समझाते जाना है, ठीक है, जिससे बच्चे को कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब जैसे फोर्टी थ्री है, ट्वेंटी थ्री है, फाइव फोर वन है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, यूनिट्स पीरियड, कॉमा लगा, ये हो गया थाउजेंड पीरियड, थाउजेंड पीरियड के बाद फिर यहाँ पर कॉमा लगा, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, ये लाख और टेन लाख है, तो टेन लाख है जब, तो फिर हमें टेन लाख जब आता है तो फोर्टी थ्री दो अंकों को एक साथ लेके चलना होता है, ठीक है। हम थ्री लाख नहीं बोल सकते हैं, फोर्टी थ्री लाख बोलेंगे, लाख है और टेन लाख है, तो forty three lakh twenty three thousand five hundred and forty one, इस तरह से हो जाएगा। अब उसी तरह अगर यहाँ पहले नंबर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, करोड़ में आ जाएगा, तो लाख पीरियड खत्म होने के बाद फिर कॉमा यहाँ लग जाएगा।
ये देखिए इस तरह से, ठीक है, यहाँ पर लगा यूनिट्स पीरियड के पहले, फिर थाउजेंड पीरियड के पहले, फिर लाख पीरियड के पहले, ठीक है। तो यह हो गया करोड़, तो five crore forty three lakhs twenty three thousand five hundred and forty one. तो इस तरह से हमें क्या करना है, बच्चों को समझाना है, ठीक है। अब अगर यहाँ पर जीरो मान लिया जाए, बच्चों को कभी-कभी जीरो आता है ना तो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे को, इसको क्या पढ़ें, ठीक है। जैसे मान लिया फाइव लगा दिया मैंने, यहाँ पर जीरो थ्री कर दिया, ठीक है, twenty three five four one, इसे मैं सेम ही रखती हूँ, ठीक है। यहाँ पर जीरो मैंने ला दिया। अब बच्चे क्या करेंगे कि बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये क्या, इसे क्या पढ़े, ठीक है। तो अगेन वह, वैसे ही हो जाएगा, यहाँ पर मैंने कॉमा लगा दिया यूनिट्स पीरियड के पहले, यानी वंस टेंस हंड्रेड के पहले, फिर ये हो गया थाउजेंड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड, यहाँ पर फिर लग गया, और ये हो गया लाख, टेन लाख। टेन लाख में तो जीरो है तो यहाँ क्या पढ़ा जाएगा, तो खैर लाख और टेन लाख के पहले यहाँ मैंने फिर कॉमा लगा दिया, क्योंकि लाख पीरियड था तो लाख पीरियड के पहले कॉमा लगा दिया। तो यहाँ भी बच्चे क्या पढ़ेंगे, फाइव करोड़ थ्री लाख पढ़ेंगे। अब यहाँ तो जीरो आ गया तो जीरो तो काउंट होगा नहीं ना, तो इसलिए three lakh twenty three thousand five hundred and forty one. इसी तरह से अगर यहाँ जीरो आता तो थ्री थाउजेंड पढ़ा जाता, three thousand five hundred and forty one, ठीक है। इस तरह से बच्चों को हम पढ़ना समझाना है कि वो कैसे पढ़ेंगे, कैसे नंबर नेम लिखेंगे और फिर कॉमा कहाँ लगाएंगे। कॉमा लगाने में बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे कॉमा लगाएं, तो आप उन्हें इस तरह से समझा कर देखिए, हो सकता है बच्चों को अच्छे से समझ में आ जाए, हो सकता है कि बच्चे अच्छे से समझ ही जाएंगे, ठीक है। तो ये है इंडियन सिस्टम, ठीक है। इंडियन सिस्टम में कॉमा कैसे लगाया जाए ये मैंने बताया है, हाँ, कैसे बच्चों को समझाएंगे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स video यहीं एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को video ज़रूर पसंद आएगा और बच्चों को अच्छे से आप समझा पाओगे। ओके, तो video मेरा पसंद आया होगा तो प्लीज़ आप इसे Subscribe Like Share करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ओके, और बेल बटन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। ओके, फिर thank you, thanks for watching.